Health tec channel पे आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको corex ls syrup के बारे में जानकारी देंगे, जो कि बहुत ही मशहूर सिरप है। तो इस वीडियो में जानेंगे कि इस सिरप का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसके डोज के बारे में, इसकी मार्केट प्राइस कितनी है, इसके कंटेंट, साइड इफ़ेक्ट, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको corex ls syrup के बारे में पूरी तरह से जानकारी मिल सके। तो corex ls syrup, इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो इसकी मार्केट प्राइस एक सौ उन्नीस रुपये है और ये सौ एम एल की पैकिंग में आता है और समय के साथ साथ इसकी मार्केट प्राइस बढ़ती रहती है। और इसके कंपनी की बात करें तो इसको फाइजर लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। तो आइए जान लेते हैं इसके कंटेंट के बारे में, corex ls syrup में क्या क्या मिलाया गया है। तो इसमें levosalbutamol सल्फेट, ambroxol हाइड्रोक्लोराइड और guaiphenesin होता है। इसके प्रत्येक फाइव एम एल में levosalbutamol सल्फेट जो कि एक एम जी में होता है और ambroxol हाइड्रोक्लोराइड जो कि तीस एम जी में होता है और guaiphenesin जो कि पचास एम जी में होता है। तो आइए जान लेते हैं corex ls syrup के यूजेज के बारे में, इस सिरप का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है। तो यह एक बहुत ही बेहतरीन खांसी की दवा है जो कि बलगम वाली खांसी को ठीक करती है। यह सीने में जमे हुए बलगम को बाहर निकालती है और खांसी से आराम पहुंचाती है। तो बहुत ही बेहतरीन यह सिरप है। तो किसी को बलगम वाली खांसी आ रही हो, सीने में बलगम जमा हुआ हो, इसके अलावा नाक से पानी बह रहा हो, आँख से पानी बह रहा हो, बार बार छींकें आ रही हो, तो इन सब समस्याओं को ठीक करने के लिए इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। यह जमे हुए बलगम को पतला करके बहुत ही जल्द बाहर निकाल देता है, जिससे कि खांसी से आराम मिलता है। और जब सीने में बलगम जमा हुआ रहता है तो सांस लेने में भी कठिनाई होती है, तो इन सब समस्याओं को भी ये बहुत ही जल्द ठीक कर देता है। इसमें जो levosalbutamol सल्फेट है, यह एक ब्रोंकोडायलेटर है। यह श्वास नली और मांसपेशियों को आराम पहुंचाता है, जिससे कि सांस लेना आसान बन जाता है। इसके अलावा इसमें जो ambroxol हाइड्रोक्लोराइड है, यह एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है। यह बलगम को पतला करने का काम करता है, जिससे कि खांसी से आराम मिलता है। और guaiphenesin यह एक एक्सपेक्टोरेंट है, यह बलगम को बाहर निकालने का काम करता है। तो इस तरह से ये सिरप बहुत ही बेहतरीन है बलगम को पतला करके बाहर निकालने के लिए और खांसी से आराम पहुंचाने के लिए। तो आइए जान लेते हैं corex ls syrup के डोज के बारे में, इस सिरप को कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए। तो इस सिरप को एक एडल्ट व्यक्ति जो कि 10 एम एल दिन में तीन बार ले सकते हैं, सुबह, दोपहर और शाम। इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर लेना चाहिए, तभी इसका इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि डोज जो है एज और वेट के हिसाब से अलग-अलग हो सकता है। तो डॉक्टर आपको जितनी मात्रा में कहें उतनी मात्रा में ही इस सिरप का इस्तेमाल करें।
और आइए जान लेते हैं corex ls syrup के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इस सिरप के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट जैसे कि जी मचलाना, उल्टी होना, इसके अलावा चक्कर आना, दस्त हो सकता है, इसके अलावा मुंह में सूखापन महसूस हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, इसके अलावा आलस और नींद आ सकती है और हाथों पैरों में कंपन हो सकता है। तो ये सब इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं, सभी को नहीं होते हैं। तो अगर कोई व्यक्ति corex ls syrup का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उनको वाहन आज चलाने से बचना चाहिए और कोई भारी काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस सिरप को लेने से आलस और नींद भी आती है। और प्रेग्नेंट वोमेन्स और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को इस सिरप का इस्तेमाल अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही करना चाहिए। तो ये थी हमारी आज की जानकारी corex ls syrup के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।